हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और Political Science भाग दो के हम कुछ क्वेश्चन आंसर्स करने जा रहे हैं। चैप्टर का नाम है कांग्रेस प्रणाली, चुनौतियां और पुनर्स्थापना। पहला प्रश्न है, ग्रैंड अलायंस से क्या आशय था? तो कांग्रेस ओ और तथा इंदिरा गांधी विरोधी विपक्षी पार्टियों और गैर साम्यवादी दलों को सन 1971 के आम चुनाव में ग्रैंड अलायंस की संज्ञा दी गई थी। दूसरा प्रश्न है, मतलब इक्कीसवां प्रश्न है, हमने कंटिन्यू किया है नेक्स्ट वीडियो को। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ उनसत्तर में भारत में भारत के राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ने वाले दो मुख्य प्रत्याशियों के नाम लिखिए। तो यहाँ पर जो ये जो राष्ट्रपति चुनाव हुआ था उसमें एक थे संजीव नीलम रेड्डी और दूसरे थे Shri V V Giri. Next question है बाईसवां, सन उन्नीस सौ उनहत्तर में कांग्रेस का विभाजन क्यों हुआ? तो इसका उत्तर है कि राष्ट्रपति पद के चुनाव में कांग्रेस सिंडिकेट के आधिकारिक उम्मीदवार नीलम संजीव रेड्डी को स्वतंत्र उम्मीदवार वी वी गिरी ने इंदिरा गांधी के समर्थन से हरा दिया था, इसलिए कांग्रेस पार्टी में विभाजन हो गया था। तेईसवां प्रश्न है, लाल बहादुर शास्त्री के पश्चात कांग्रेस पार्टी के किन दो नेताओं के बीच संसदीय दल का नेता बनने के लिए चुनाव हुआ था? तो लाल बहादुर शास्त्री जी के पश्चात मोरारजी देसाई और इंदिरा गांधी के बीच में संसदीय दल का नेता बनने के लिए चुनाव हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु कब और कहाँ पर हुई थी? तो इसका उत्तर है, लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु 10 जनवरी 1966 को ताशकंद, जो कि पूर्व सोवियत संघ का हिस्सा था, यहाँ पर हुई थी। नेक्स्ट है, दल बदल का क्या अर्थ है? तो दल बदल का अर्थ है कि एक दल की सदस्यता को अचानक ही त्याग कर दूसरे दल की सदस्यता लेना, जो उस समय तक प्रबल विरोधी या फिर पूर्व दल का निंदक समझा जाता हो, उसे दल बदल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर जाकिर हुसैन की मृत्यु के पश्चात तुरंत लगातार बने दो राष्ट्रपतियों के नाम लिखिए। तो डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब के बाद में बने थे एक तो वीवी गिरी और दूसरे थे मोहम्मद हिदायतुल्ला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किस राजनीतिक पद पर थी? तो इंदिरा गांधी ने प्रधानमंत्री बनने से पूर्व शास्त्री जी के मंत्रिमंडल में सूचना मंत्रालय का पदभार संभाला था और पहले वह कांग्रेस अध्यक्ष के पद पर भी रह चुकी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठाईसवां, पंडित जवाहरलाल नेहरू का उत्तराधिकारी कौन बना? तो लाल बहादुर शास्त्री जी जो है ये पंडित जवाहरलाल नेहरू के उत्तराधिकारी बने थे। उनतीसवां प्रश्न है, भारत में कौन से आम चुनाव के बाद केंद्र में पहली बार कांग्रेस का प्रभुत्व समाप्त हुआ? तो उन्नीस सौ सड़सठ के चौथे आम चुनाव में केंद्र में पहली बार कांग्रेस का प्रभुत्व समाप्त हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत में हिंदी विरोधी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका उत्तर है सी नटराजन अन्नादुरई ने दक्षिण भारत में हिंदी विरोधी आंदोलन का नेतृत्व किया था। ऐसी दो विपक्षी पार्टियों के नाम लिखिए जो 1971 में बने ग्रैंड अलायंस नामक चुनावी गठबंधन का हिस्सा थी। तो इसमें जो पार्टियां थी उसमें एक थी एसएसपी, दूसरी थी पीएसपी, तीसरी थी भारतीय जनसंघ और चौथी थी स्वतंत्र पार्टी। नेक्स्ट है, भारत में प्रिवी पर्स की समाप्ति किसने की? तो भारत में जो प्रिवी पर्स थे इसकी समाप्ति इंदिरा गांधी ने की थी। प्रिवी पर्स जो पूर्व राजा महाराजा थे उन सबको विशेष सुविधाएं उन्हें दी जाती थी, ये प्रिवी प्रिवी पर्स था। नेक्स्ट तैंतीसवां प्रश्न है, हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु कब हुई थी? तो इसका उत्तर है 27 मई 1964 को नेहरू जी की मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, सन उन्नीस सौ उनसत्तर के राष्ट्रपति चुनाव में इंदिरा गांधी ने किस पार्टी का समर्थन किया था, किस उम्मीदवार का समर्थन किया था? तो इसका उत्तर है वीवी गिरी का समर्थन जो है इंदिरा गांधी ने किया था, जो कि एक स्वतंत्र उम्मीदवार थे। नेक्स्ट प्रश्न है, इंदिरा गांधी द्वारा किए गए किन्हीं दो कार्यों का उल्लेख कीजिए। तो इंदिरा गांधी ने एक तो राजाओं को मिलने वाले जो प्रिवी पर्स थे वो समाप्त किए और दूसरा था बैंकों का राष्ट्रीयकरण अपने शासनकाल में, अपने कार्यकाल में किया था। अगला क्वेश्चन है छत्तीसवां, भारत में सन 1967 के चुनावों के परिणामों को राजनीतिक भूचाल क्यों कहा जाता है? तो सन 1967 के जो चुनावी परिणाम आए थे इन्होंने इसमें कांग्रेस को राष्ट्रीय और प्रांतीय स्तर पर जोरदार झटका दिया गया था और उसके मत प्रतिशत एवं सीटों में भारी गिरावट हुई थी। इसी कारण से इन परिणामों को राजनीतिक भूचाल की संज्ञा दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1967 के आम चुनाव के पश्चात केंद्र में किसकी सरकार बनी थी? तो 1967 के आम चुनाव के पश्चात केंद्र में कांग्रेस पार्टी की सरकार बनी थी। तो ये था एक छोटा सा वीडियो जिसमें हमने कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर्स देखे। आने वाले समय में आपको इसी टाइप के और क्वेश्चन आंसर्स मिलते रहेंगे। Thank you.